इस वीडियो में आप जानेंगे कि बीटीएस बैंड और इस ट्रैप का आपस में क्या कनेक्शन है। आइए जानते हैं। आजकल देखा जा रहा है कि मुस्लिम लड़कियां खासकर स्कूल और कॉलेज में पढ़ने वाली वो बीटीएस बैंड के गाने सुनना बहुत पसंद करती हैं। सिर्फ गाने ही नहीं सुनती बल्कि उनको चाहने भी लगती हैं और उनके फ़ोटोज़ अपने स्टेटस पे लगाती हैं। अक्सर जो इनके गाने सुनने लगता है वो धीरे धीरे इनके करीब होता चला जाता है। मुस्लिम लड़कियां भी बीटीएस को इतना पसंद करने लगी हैं कि वो उन्हें अपना हस्बैंड तक मानने लगी हैं और कुछ यूट्यूब चैनल के जरिए कई बीटीएस के व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन भी हो जाती हैं। यूट्यूब पर कई लोग वीडियो बनाते हैं बीटीएस लवर्स के लिए। उसमें होता यह है कि आप अगर बीटीएस लवर्स हो तो आप उनके बनाए हुए व्हाट्सएप ग्रुप में लिंक के जरिए ज्वाइन हो सकते हो। यूट्यूब के अलावा भी अदर सोशल मीडिया पे इस तरह के ग्रुप का लिंक बीटीएस फैंस को भेजा जाता है जो उनके हैशटैग या फोटो शेयर करती हैं। कई मुस्लिम लड़कियां इस ग्रुप में ज्वाइन हो जाती है। मुझे जैसे ही इस बारे में पता चला मैंने फिर इनके कई ग्रुप्स में ज्वाइन हुआ ये जानने के लिए कि आखिर ये ग्रुप किस मकसद से बनाया गया है, यहाँ क्या होता है। कुछ दिन रहने के बाद धीरे धीरे चीज़ें क्लियर होने लगी और सारे ग्रुप्स को एनालाइज करके ये पता चला कि मुस्लिम लड़कियां जो ऐसे ग्रुप्स में ज्वाइन होती हैं उसमें वो अपनी पूरी आइडेंटिटी ग्रुप में सेंड कर देती हैं, यहाँ तक कि अपनी फ़ोटो भी भेज देती हैं। और हाँ, अगर एक ग्रुप में कोई इमेज आता है तो उस इमेज को सारे ग्रुप्स में शेयर कर दिया जाता है बिना परमिशन के। इससे आसानी से उन ट्रैप वालों तक मुस्लिम लड़कियों की पूरी आइडेंटिटी पहुंच जाती है। वो रातों रात गैर मुस्लिमों के साथ उस ग्रुप में चैट करती रहती हैं। उनके चैट्स हर ग्रुप में शेयर भी कर दिया जाता है। आपके मन में भी ये सवाल आया होगा कि आखिर ये बीटीएस है क्या? आइए जानते हैं। बीटीएस एक पॉप बैंड है जो कि काफ़ी फेमस है इंडिया में भी, और इस बैंड के मेंबर्स जो है वो अपने लुक्स के लिए और अपने गानों के लिए बहुत फेमस है। इसी के चलते लड़कियां भी इनको काफ़ी ज़्यादा फॉलो करती हैं और इनके जो फैंस होते हैं वो अपने आप को bts army कहते हैं। इनके गानों में अक्सर सैटेनिक सिंबल्स यूज़ होते हैं। अगर आप में से कोई इनको फॉलो करता है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इन बीटीएस के ग्रुप के जाल में मत फंसिए और इसको बिल्कुल मत देखिए। बीटीएस ग्रुप ही नहीं बल्कि किसी अनऑफिशियल ग्रुप में भी ज्वाइन मत होइए और न ही अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन किसी को शेयर कीजिए।